Hello guys, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो मैं आज chapter 6 का पूरा सॉल्यूशन प्रोवाइड करने वाला हूँ। इसमें जो भी आपका Hands On है और जो भी activity है उन सब का सॉल्यूशन मैं इस वीडियो में आपको दे दूँगा। तो इस चैप्टर का नेम है Problem Solving, जो कि DAV Class 8 के लिए है। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। पहला आपका activity के लिए क्वेश्चन आ जाता है, वो आपका पेज नंबर वन सिक्स पर है, वन जीरो सिक्स पर है। ओके, इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको कोड्स लिखना है, ठीक है। यहाँ पर आपको दिया हुआ है दो जगह, यहाँ पर आपको कोड्स लिखना है और उसी कोड के हिसाब से आपका ये Problem Solving बनेगा। ओके, मैंने जो कोड्स लिखे हैं वो इसके लिए है, ठीक है। और आप भी अपने हिसाब से कोई भी कोड लिख सकते हैं, लेकिन उसके हिसाब से आपका जो ये डिज़ाइन बनेगा ये अलग होगा, ठीक है। तो मैंने कैसे कोड लिखा है उसके हिसाब से आप भी कोड लिख सकते हैं, ये वाला लिख सकते हैं या फिर अपने मन से भी बना के लिख सकते हैं। देखिए, सबसे पहले मैंने क्या किया है, सबसे पहले मैंने दो बार राइट किया है और उसके बाद फिल विथ कलर, ये जो आप देख रहे हैं ये आपका फिल विथ कलर का ऑप्शन है। ओके, दो बार राइट गया हूँ मैं, तो पहला राइट में गया यहाँ पे और दूसरा राइट में गया यहाँ पे, और उसके बाद यहाँ पे मैंने फिल विथ कलर किया। ओके, नीचे देखते हैं उसके बाद क्या है। उसके बाद मैंने यहाँ पे नीचे गया हूँ और उसके बाद यहाँ पे लेफ़्ट में गया हूँ और उसके बाद फिल विथ कलर किया हूँ, ठीक है। वैसे ही होता है, देखते हैं। नीचे गया हूँ, उसके बाद लेफ़्ट में गया हूँ और उसके बाद यहाँ पे फिल विथ कलर किया हूँ। उसके बाद क्या है, उसके बाद है लेफ़्ट में गया हूँ, नीचे गया हूँ, फिर फिल विथ कलर। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं पहले लेफ़्ट में गया हूँ, उसके बाद नीचे गया हूँ, उसके बाद ये फिल विथ कलर हो गया हम लोग का। उसके बाद देखते हैं लास्ट सब, उसके बाद मैं गया हूँ राइट में, उसके बाद नीचे और उसके बाद फिल विथ कलर। यहाँ पे मैं राइट में गया, उसके बाद यहाँ पे नीचे गया और यहाँ पे फिल विथ कलर हो गया हम लोग का। तो इस टाइप से आप लोग का ये सॉल्व होगा। तो पहले का मैंने बता दिया, इसका भी देख लीजिए। सबसे पहले क्या है, सबसे पहले राइट में गया, उसके बाद फिल विथ कलर। यहाँ पे देखिए राइट में गया मैं, ये आपका स्टार्टिंग ब्लॉक होता है। तो यहाँ से मैं राइट में जाऊँगा तो यहाँ पे आ जाऊँगा, यानी कि इस वाले ब्लॉक पे आ जाऊँगा, ब्लॉक पर, और उसके बाद इसको मैं फिल विथ कलर कर दिया हूँ। ओके, उसके बाद देखते हैं, उसके बाद मैं नीचे गया हूँ और फिल, फिल विथ कलर। तो यहाँ पे भी मैं नीचे गया, इस वाले ब्लॉक पर आया, उसके बाद फिल विथ कलर। उसके बाद देखते हैं, उसके बाद मैं राइट में गया, फिर नीचे आया और फिर फिल विथ कलर। तो मैं यहाँ से राइट में गया, यहाँ से मैं नीचे आया और यहाँ पे मैंने फिल विथ कलर कर दिया, यानी कि इसको मैंने कलर कर दिया। उसके बाद क्या है, उसके बाद है नीचे गया मैं, उसके बाद लेफ्ट में गया, उसके बाद फिल विथ कलर। तो यहाँ पर मैं नीचे गया, इस वाले ब्लॉक पर आया, उसके बाद मैं यहाँ से लेफ़्ट में गया, लेफ़्ट में मैं जब गया तो इस वाले ब्लॉक पर आ गया। उसके बाद इसको फिल विथ कलर कर दिया मैंने, ठीक है। ऐसा जब आप लोग कोड लिखेंगे तो मेरे वाले के जैसा आपका बन जाएगा, नहीं तो आप लोग अपने मन से लिख सकते हैं दूसरा कोड, आपका दूसरे टाइप से बनेगा, लेकिन वो भी सही होगा अगर आप लोग सही लिखेंगे तब। उसके बाद ये आपका activity आ जाता है 111 पे, 111 पेज नंबर पर। पहला क्वेश्चन जो है उसमें आपको मैच करना है। तो पहले में आपका क्या है, आपको बोल रहा है कि ए बी सी जो है उसको आपको कैलकुलेट करना है, टोटल निकालना है। तो टोटल निकालने का हम लोग काम किस में करते हैं, प्रोसेस में करते हैं। यानी कि समझिए कि हम लोग को तीन चीज़ों को जोड़ना है, तो जोड़ने का काम क्या होगा, प्रोसेस करने का काम होगा। और उसके बाद जो हम लोग को आउटपुट मिलेगा, कितना आंसर हुआ वो हम लोग का आउटपुट होगा, लेकिन ये हम लोग का प्रोसेस हो जाएगा। तो पहले का आंसर हम लोग का प्रोसेस हो गया। दूसरे क्या है, indicate that the problem has been solved. अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो हम लोग क्या बोलेंगे, स्टॉप। ओके, अगर आपको स्टॉप यहाँ पर नहीं दिया होगा ऑप्शन में तो आप लोग यहाँ पे इंड भी लिख सकते हैं। अगर इंड ऑप्शन में दिया होगा तो वो भी सही है, स्टॉप या फिर इंड दोनों हो सकता है। उसके बाद देखते हैं, उसके बाद है आपका find if a number is greater than the other. तो यहाँ पे क्या है, आपको फाइंड करना है कि एक नंबर जो है वो बड़ा है या छोटा है किसी नंबर से। तो इसमें आपको क्या होता है, इसमें आपका दो चीज़ें होता है, या तो आप यस बोलेंगे या फिर नो बोलेंगे, ठीक है। तो यस नो वाला आपका काम क्या होता है, स्टेटमेंट होता है। स्टेटमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, डिसीजन मेकिंग बोलते हैं। ओके, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा डिसीजन। उसके बाद देखते हैं आपका ये फोर्थ नंबर है, read a number and calculate the factorial of a number. इसका आपका हो जाएगा लूप। ओके, लूप क्रिएट करते हैं हम लोग। Question number five, read three numbers. तीन नंबर को रीड करना है, तो यहाँ पे हम लोग इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं, यानी कि इनपुट हो जाएगा। उसके बाद है प्रिंट द टोटल. टोटल हम लोग को प्रिंट करना है, तो वो आपका आउटपुट हो जाएगा। और आउटपुट के बाद जो होगा आपका वो इंड होगा, ठीक है, इंड यानी कि स्टॉप। ओके, उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है, indicate beginning of a problem solving flow. तो सबसे बिगनिंग में क्या होता है, सबसे बिगनिंग में हम लोग क्या लिखते हैं, स्टार्ट लिखते हैं। ओके, सबसे बिगनिंग में हम लोग लिखते हैं स्टार्ट, और सबसे लास्ट में हम लोग लिखते हैं स्टॉप या फिर इंड, ये दो चीज़ लिखते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। इसमें आपका दिया हुआ है यहाँ पे, इसी को आपको देख के भरना है अपने इधर साइड में। ओके, इधर आपका ब्लॉक दिया हुआ है, इसमें भरना है। तो पहला जो है वो बोल रहा है कि मैं एक रेक्टेंगल हूँ फ्लो चार्ट का, तो मुझको क्या बोला जाएगा, मैं किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता हूँ। मतलब कि अगर किसी फ्लो चार्ट में हम लोग रेक्टेंगल बनाते हैं तो उसका काम क्या होता है, तो उसका काम होता है प्रोसेस करने का। ओके, प्रोसेस करने का उसका काम होता है। हम्म।
ये आपका पेज नंबर 109 पर भी दिया हुआ है। रेक्टेंगल का क्या काम होता है? प्रोसेसिंग का काम होता है। ओके, सेकंड नंबर देखते हैं। सेकंड नंबर है when you when you want to show a decision making. Decision making जब भी आपका आ गया तो आपको वो उसमें क्या करना है, डायमंड कर देना है। ओके, डायमंड इसका आंसर हो जाएगा। जैसे कि क्यों होगा, जैसे कि यहाँ पर मैंने एक डायमंड बनाया, अब यहाँ पर क्या होगा, एक में आप यस यस कर देंगे, एक में आप लोग नो कर देंगे। तो डिसीजन मेकिंग के लिए हम लोग डायमंड बनाते हैं। ओके, अब fourth number, you can use me to communicate ideas, graphical representation of a problem solving process. Problem solving process का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्लो चार्ट बोलते हैं। आप लोगों ने पढ़ लिया होगा। किसी भी Problem Solving प्रोसेस को हम लोग ग्राफ्स के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं, ग्राफिकल वे में रिप्रेजेंट करते हैं, तो वो फ्लो चार्ट होता है। उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें क्या है, I connect two geometrical boxes in a flow chart. Geometrical boxes को कनेक्ट करने का काम, कनेक्ट हम लोग किससे करते हैं, एरो से करते हैं। जैसे कि एक यहाँ पर, मतलब कि मैं यहाँ पर एक बॉक्स बनाया और यहाँ पर मैंने एक और बॉक्स बनाया, इन दोनों को हम लोग किससे कनेक्ट करते हैं, एरो से कनेक्ट करते हैं। तो उसके बाद डाउन वाले में आपका दिया हुआ है, in the flow chart I represent data और इंफॉर्मेशन that is available. तो फ्लो चार्ट में डाटा और इंफॉर्मेशन जो अवेलेबल होता है उसको हम लोग किस फ्लो चार्ट का जो भी शेप होता है किससे उसको दर्शाते हैं, मतलब किसमें उसको लिखते हैं, तो उसका आंसर हो जाएगा आपका पैरेललोग्राम। ओके, यहाँ पे देख लीजिए पैरेललोग्राम है आपका फर्स्ट का आंसर, यहाँ पर ऐसे लंबा सा इधर आपका पैरेललोग्राम हो जाएगा। ओके, उसके बाद है कि फ्लो चार्ट जो है वो किससे बिगिन होता है, यानी किससे शुरुआत होता है। तो शुरुआत में आप लोग देखते हैं कि एक इलिप्टिकल शेप का बना हुआ होता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्टार्ट बोलते हैं। ठीक है, वो हम लोग का स्टार्टिंग पॉइंट होता है, तो स्टार्ट उसका आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, ये आपको उसके नेक्स्ट पेज नंबर पर ही मिल जाएगा। तो इसमें क्या है कि A B C are the marks scored. अच्छा, ए बी सी जो है वो मार्क्स है आपका किसमें का, साइंस का, मैथ्स का और इंग्लिश का। तो उसके बाद के जो क्वेश्चन है वो इसी से आपको सॉल्व करने हैं। तो सबसे पहले हम लोग बी क्वेश्चन नंबर करते हैं, क्योंकि बी जो है वो इस वाले के लिए है, जो आप इधर साइड में देख रहे हैं उस वाले के लिए है। तो any student whose average score is above seventy five, तो कोई भी स्टूडेंट है उसका एवरेज स्कोर अगर सेवेंटी फाइव से ऊपर है, ठीक है, याद रखिएगा एवरेज स्कोर अगर सेवेंटी फाइव से ऊपर है तो उसको स्टार मिलेगा, ठीक है, स्टार मिलेगा।
ओके, इतना बात समझ में आ गया। उसके बाद क्या है कि अगर fill in the following phrases at the appropriate place in the flow chart for finding if a student get a star और नॉट, ठीक है। यानी कि यहाँ पर जो आपका फ्लो चार्ट दिया हुआ है इसमें आपको भरना है जिससे पता चले कि उस स्टूडेंट को कब कब स्टार मिलेगा या कब कब स्टार नहीं मिलेगा, ठीक है। तो अगर 75 से ऊपर होता है उसका स्कोर, ओके, 75 से ऊपर अगर उसका एवरेज होता है तो उसको स्टार मिलेगा, और अगर नहीं होता है तो क्या लिखेंगे हम लोग, do better to get a star. Star पाने के लिए, स्टार, स्टार मिलने के लिए तुमको और अच्छा करना है, ठीक है। अगर एवरेज जो है 75 से ऊपर होगा तब स्टार मिलेगा। ओके, इतना बात समझ में आ गया। अब फ्लो चार्ट को देखते हैं, यहाँ से आपका आंसर निकल के आएगा। सबसे पहले स्टार्ट होता है, पता है, रीड ए बी सी। तो ए बी सी को आपको रीड करना है। ए बी सी क्या है आपका मार्क्स है, जो कि आपको तीन सब्जेक्ट्स में मिले हैं, साइंस, मैथ्स और इंग्लिश में। तीनों को हम लोग जोड़ते हैं और जोड़ने के बाद थ्री से जब इसको डिवाइड कर देंगे तो वो उसका एवरेज निकल के आ जाएगा। उसके बाद एवरेज को प्रिंट करना है, यानी कि जो एवरेज हम लोग का आया उसको हम लोग को दिखा देना है कितना हम लोग का एवरेज आया। अब यहाँ पर आपका क्या करना है, डायमंड में is average greater than seventy five, अगर 75 से ग्रेटर होता है तो यहाँ पे लिखेंगे आप लोग येस और यहाँ पे लिखेंगे आप लोग नो, ठीक है। तो अगर 75 से ज़्यादा होता है तो अवार्ड अ स्टार, अगर 75 से कम होता है तो do better to get a star. तो ये आपका आंसर हो जाएगा और उसके बाद आपका एंड हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर ए, राहुल जो है वो साइंस में अपना स्कोर करता है 65, मैथ्स में उसका आता है 75 और इंग्लिश में उसका 80 आता है। तो आपको फ्लो चार्ट का यूज़ करके जो भी यहाँ पे स्टेप्स ऐसे दिए हुए हैं उसी की तरह आपको यहाँ पे भी भरना है, ठीक है। जैसे कि अगर तीनों का दे दिया आपको, ये तीनों मार्क्स है, इसको रीड करना है सबसे पहले, तो रीड करने के लिए यहाँ लिख दिया। उसके बाद यहाँ बोला है सम करने के लिए तीनों का, तीनों का सम यहाँ पे आपका हो गया। उसके बाद बोला एवरेज निकालो, तो तीनों का सम करके आपका कितना आया, 220 आया। उसको 3 से डिवाइड किया आपने तो इसका एवरेज निकल के आ गया। अब प्रिंट एवरेज बोला है तो प्रिंट एवरेज कितना एवरेज निकल के आया, 73.33। तो ये आपका एवरेज एवरेज निकल के आ गया। तो ये जो है 73 अब 75 से कम है या ज़्यादा है ये तो आपको पता ही होगा। तो ये 75 से कम है, इसके लिए हम लोग क्या लिखेंगे, do better to get a star, ये आपका आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, उसके बाद उसके नीचे ही आपका दिया हुआ है, तो यहाँ पे आपका क्या करना है, एवरेज निकालना है। तो सबसे पहले आप प्रिया का एवरेज निकाल देंगे, उसके बाद सौम्या का एवरेज निकाल देंगे। तो प्रिया का एवरेज जो है 78 आया और सौम्या का आया 68। तो प्रिया को स्टार मिलेगा, अवॉर्डेड हो जाएगा यहाँ पे, और सौम्या को स्टार नहीं मिलेगा तो नॉट अवॉर्डेड हो जाएगा आंसर। अब देखते हैं आगे का। आगे आपका दिया हुआ है उसके नेक्स्ट पेज पर जो कि है 113। इसमें आपका क्या है, यहाँ पर आपके कुछ स्टेप्स दिए हुए हैं, देखिए यहाँ पर आपके कुछ स्टेप्स दिए हुए हैं, इसी को आपको अरेंज करके लिखना है। ओके, इतने सारे स्टेप्स दिए हुए एट, तो एट यहाँ पे ब्लॉक भी आपको मिल जाएगा। इन सब में आपको अरेंज करके लिखना है। तो सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले आपका सेवन नंबर भर के दे दिया है। सेवन नंबर क्या है आपका, स्टार्ट है। उसके बाद फर्स्ट नंबर आएगा सर्च फॉर अ स्कूल, ठीक है। इसमें दरअसल आपका क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन में आपको किसी स्कूल में एडमिशन लेना है तो उसके लिए जो भी स्टेप्स होगा उसको आपको लिखना है यहाँ पे। तो Problem Solving ये भी एक तरीका है Problem Solving का ही, तो वहीं आपको लिखना है, ठीक है। उसके बाद आपका, उसके बाद जो डायमंड है आपका यहाँ पे, उसमें आपका आंसर हो जाएगा सिक्स, कि उसमें सीट्स अवेलेबल है कि नहीं। अगर यस, अगर अवेलेबल है तो क्या होगा, is there an admission test, admission test वहाँ पे कोई चल रहा है या नहीं चल रहा है, इसको आप लोग यहाँ पे लिख देंगे। अगर एडमिशन टेस्ट नहीं चलेगा तो क्या होगा, ये बाद में देखेंगे। अगर एडमिशन टेस्ट हो रहा है तो क्या लिखेंगे, दूसरा नंबर लिखेंगे कि उसको क्या करना होगा, टेस्ट देना होगा। ओके, यहाँ पर आपका दूसरा नंबर हो जाएगा। उसके बाद आपका क्या हो जाएगा, तीसरा नंबर। तीसरा नंबर में आपका क्या है, did you pass the exam. Exam अगर पास करता है तो क्या हो जाएगा, उसका एडमिशन हो जाएगा। ओके, तो क्वेश्चन नंबर मतलब कि उसके बाद वाले में आपका फोर्थ नंबर भरना है कि submit necessary documents and get admission, admission उसको मिल जाएगा। और यहाँ पर अगर कोई एग्ज़ाम नहीं हो रहा है, एंट्रेंस टेस्ट नहीं हो रहा है, तब भी उसको एडमिशन मिल जाएगा सभी डॉक्यूमेंट्स को दिखाने पर। ओके, तो ये आपका आंसर है, आप अच्छे से एक बार देख लीजिए। ये सारे आपके प्रॉब्लम सॉल्विंग्स के क्वेश्चंस थे, इसीलिए आपको थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा शायद। ये आपका अब नेक्स्ट आ जाता है 114 पेज नंबर पर, जो कि उसका नेक्स्ट पेज नंबर ही है। तो यहाँ पर क्या है, देखिए यहाँ पर अगर एक नंबर है ए, वो जीरो के इक्वल हुआ, अगर हुआ, ठीक है, यस यहाँ पे देखिए यहाँ पर यस है, अगर जीरो के इक्वल हुआ तो वो जीरो ही रहेगा। ओके, नो उसके आगे है नो, अगर जीरो के इक्वल नहीं हुआ तो क्या हो सकता है, जीरो के इक्वल नहीं हुआ तो अगर वो नंबर जीरो से बड़ा हुआ या फिर जीरो से छोटा हुआ तो क्या होगा, ये हम लोग को देखना है। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, is a number greater than zero, एक नंबर है जो जीरो से बड़ा है। ओके, तो वो नंबर क्या होगा, पॉजिटिव होगा। येस में आपका क्या हो जाएगा, पॉजिटिव होगा। और अगर वो नंबर जीरो से छोटा है, यानी कि जीरो जो है वो बड़ा है उसके सामने, तो वो निगेटिव हो जाएगा। आपने नंबर लाइन पढ़ा होगा, उसी से रिलेटेड ये प्रॉब्लम दिया हुआ था। ओके, अब नेक्स्ट देखते हैं। ये नेक्स्ट आपका आ जाएगा पेज नंबर ये आपका इजी है, देखिए ये आपका पेज नंबर 116 पर है। इसमें आपका जो यहाँ पे दिखाया हुआ है क्लोज, बुक, कम, ये सब के लिए यहाँ पर कोड्स लिखे हुए हैं, ओके। तो यहाँ से आप लोग देख के लिख लीजिएगा, ओके, यहाँ पे। और उसके बाद आपका कोड्स दिए हुए हैं यहाँ पर वन जीरो जीरो जीरो, ये सब बाइनरी नंबर्स हैं। तो इसको देख के आपको यहाँ से लिख लेना है कि वन जीरो जीरो जीरो, देखिए यहाँ पे है, तो इसका क्या हो जाएगा आंसर गो टू, ओके। ये आप लोग खुद से कर लीजिएगा। उसके बाद हम लोग उसके नेक्स्ट पेज पर चलते हैं, 117 पेज नंबर 117। इसका देखिए, इसमें आपका दो का आंसर दिया हुआ है, बेसिक्स का, बेसिक का दिया हुआ है और कोबोट का दिया हुआ है। उसके बाद आपका क्या है, उसके बाद आपका फोर्ट्रन का करना है, तो उसका क्या हो जाएगा आपका फार्मूला ट्रांसलेशन, जो कि 1954 में हुआ था और किसने किया था, जॉन बेकॉज ने किया था, ओके। जॉन बेकॉज, यहाँ पे स्पेलिंग देख सकते हैं आप लोग। उसके बाद है आपका पास्कल। पास्कल का कोई फुल फॉर्म नहीं होता, ओके। पास्कल का फुल फॉर्म इसलिए नहीं होता क्योंकि ये एक साइंटिस्ट के नाम पे रखा गया है, मैथमेटिशियन के नाम पे रखा गया, इसीलिए ये आपका साइंस में भी आता है। क्लास नाइन में शायद आपको मिलेगा इससे रिलेटेड कुछ। इसका क्या, इसका कब हुआ था?
नाइनटीन सेवेंटी में हुआ था।
हुआ था, ओके। और इसका कौन किया था डेवलप, डेवलपर कौन था इसका, तो इसका आंसर हो जाएगा निकोलस वेट्स, ठीक है। यहाँ पे इसका स्पेलिंग देख सकते हैं, निकोलस वेट्स, वेट्स। उसके बाद है आपका सी। सी का भी कोई फुल फॉर्म नहीं होता। ये जो आप नीचे का जो ब्लैंक देख रहे हैं इन सब में फुल फॉर्म नहीं होता, ओके, यही याद रखना है आपको। इसका कब हो जाएगा, 1972। और इसके डेवलपर कौन है, Dennis Ritchie, okay, Dennis Ritchie है इसके डेवलपर। उसके बाद सी प्लस प्लस, इसमें क्या हो जाएगा आपका 1979 हो जाएगा। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर क्या है, जॉर्ने स्ट्रॉस्ट्रॉप, ये इसके आंसर हो जाएगा। इसका मैं स्पेलिंग बोल देता हूँ, यहाँ पे बी साइलेंट रहेगा शुरुआत में वैसे, तो इसका मैं स्पेलिंग बता देता हूँ, B J A R N E, और उसके बाद हो जाएगा S T R O U S T R U P. उसके बाद जावा है, जावा का कब हुआ था, 1991 में, और इसके डेवलपर कौ-, कौन थे, जेम्स गॉसलिंग, ओके, ये आपका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखते हैं लास्ट, ये जो है ये आपका पेज नंबर 119 पर मिल जाएगा, जो कि आपको खुद से करना है। यहाँ पर आपको इस साइड में हिंदी लिखना है, ओके। तो इसका मैंने पूरा का सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दिया इस, इस चैप्टर का, तो like,comment, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ये आपका काम है। मैंने चैप्टर का पूरा एक्सप्लेन, पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दिया है। तो thanks for watching, like,comment, subscribe कर दीजिएगा। ओके, बाय बाय, अब अगले वीडियो में मिलते हैं हम लोग।